नमस्कार बच्चों, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे से होंगे। आज हम अफ्रीका महाद्वीप की बात करेंगे। हम विश्व भूगोल में एक एक करके सभी कॉन्टिनेंट की चर्चा कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया पर हम बात कर चुके हैं और आज हम अफ्रीका महाद्वीप के संदर्भ में उन प्रश्नों की चर्चा करेंगे जो प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जैसे कि क्षेत्रफल, जनसंख्या, जनसंख्या घनत्व, सबसे बड़ा देश, सबसे छोटा देश, सबसे लंबी नदी, सबसे बड़ा मरुस्थल। ये सभी प्रश्न <clears throat> प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं। पहला पॉइंट हम देखेंगे, एशिया के पश्चात विश्व का दूसरा बड़ा महाद्वीप अफ्रीका है, जो विश्व के भूभाग का 20.4% है। Africa is the second largest continent after Asia. इसका तात्पर्य यह है कि जो सात महाद्वीप हैं उन सात महाद्वीपों में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा एशिया है और सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया है, जिसकी चर्चा हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं। और दूसरे नंबर पर क्षेत्रफल के आधार पर जो है वो अफ्रीका है। इस महाद्वीप की खोज डेविड लिविंगस्टोन ने की थी। इस महाद्वीप को अंध महाद्वीप भी कहा जाता है। गुड। नेक्स्ट, एकमात्र ऐसा महाद्वीप जिससे होकर विषुवत रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा गुजरती है। इसके साथ ही साथ ये चारों गोलार्ध में पड़ता है। <clears throat> जैसे हमने बात की थी ऑस्ट्रेलिया से होकर जो रेखा निकलती है वो मकर रेखा निकलती है। अगर हम बात करते हैं इस ग्लोब की, बीचों बीच से ग्लोब को जो हाफ करता है इसे विषुवत रेखा कहते हैं, इक्वेटर कहते हैं। साढ़े तेईस अंश ऊपर जो जाती है इसे हम कर्क रेखा कहते हैं और साढ़े तेईस अंश नीचे जाती है इसको हम मकर रेखा कहते हैं। ये सभी काल्पनिक रेखाएं हैं, इमेजनरी लाइन्स हैं। और जब आप मैप को रखकर देखेंगे तो अफ्रीका की स्थिति इस तरह से, अर्थात तीनों रेखाएं जो हैं इस कॉन्टिनेंट से होकर गुजरती है। दूसरी बात जो चारों गोलार्ध की बात करता है, <clears throat> ये हमने इस तरह से हाफ किया बीचों बीच से, पूरा जो ग्लोब है वो 360 अंश का है। इस तरह से हम हाफ करेंगे तो आधा हेमिस्फीयर हाफ नॉर्थ में जाएगा, हाफ साउथ में आएगा। दो आधे हिस्से हो गए, एक आधा हिस्सा ये, आधा हिस्सा ये। अब इसी को अगर हम ऐसे काट देते हैं तो फिर दो हिस्से हो गए, ऐसे काटा, एक ये और एक ये, तो ये चार हेमिस्फीयर हो गए। इस तरह से देखा तो ये पश्चिमी हेमिस्फीयर, ये पूर्वी हेमिस्फीयर, और अगर हमने इस तरह से काटा तो उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। तो किस तरह से ये है अफ्रीका, इस तरह से आप देखिए, चारों गोलार्ध में पड़ रहा है। क्लियर है? जैसे हमने ऑस्ट्रेलिया की बात की थी वो सिर्फ और सिर्फ क्या था, दक्षिणी गोलार्ध में पड़ रहा था। क्लियर? नेक्स्ट देखते हैं हम। हाँ, ये दिखा दिया यहाँ पे मैप के थ्रू किस तरह से अफ्रीका कॉन्टिनेंट की स्थिति है। कर्क रेखा, भूमध्य रेखा, मकर रेखा और ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट तीनों से होकर गुजर जाता है। नेक्स्ट है प्रधान मध्याह्न रेखा अर्थात जीरो देशांतर रेखा अफ्रीका महाद्वीप के पांच देशों से होकर गुजरती है। अच्छा क्वेश्चन है बच्चों ये कि जो प्रधान मध्यांतर रेखा आप समझ रहे हैं, इसे हम टाइम लाइन कहते हैं। ये टाइम लाइन जो है आप देखेंगे मैप में आपको क्लियर हो जाएगा, ये पांच देशों से होकर गुजरती है। अगर इस तरह से हम करेंगे तो ये देशांतर लॉन्गिट्यूड जो बीचों बीच से जाती है, इसको हम कहते हैं टाइम लाइन, जीरो अंश देशांतर। तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आप इस लाइन को देखेंगे तो पांच देश हैं जिनसे होकर ये गुजरती है। <clears throat> अफ्रीका महाद्वीप जिब्राल्टर जलसंधि द्वारा भूमध्य सागर तथा यूरोप से पृथक होता है। जलसंधि तथा भूमध्य सागर द्वारा। यहाँ पे कहने का मकसद ये है, आप मैप को अगर देखें तो ये क्या है, ये भूमध्य सागर है। पूरे विश्व के मैप को देखेंगे तो इस भूमध्य सागर के ऊपर जो है वो यूरोप है और नीचे क्या है, अफ्रीका है। तो ये क्वेश्चन आता है कि अफ्रीका जो है यूरोप से पृथक होता है, एक ये मेडिटेरियन सी द्वारा और दूसरा ये देखिए जिब्राल्टर जलसंधि। जलसंधि किसे कहते हैं बच्चों? खूब बड़ा सा पानी, खूब सारा पानी इधर जैसे अटलांटिक महासागर और यहाँ पर भूमध्य मेडिटेरियन सी, इसके बीच में पतला सा जो पानी निकला संकरा, इसी को हम स्ट्रेट कहते हैं या जलसंधि कहते हैं। <clears throat> तो यहाँ से भी क्या है, ऊपर देखिए स्पेन है और नीचे मोरक्को। तो जिब्राल्टर जलसंधि क्या करता है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट को यूरोप से पृथक करता है और यूरोप में जो देश है वो स्पेन है और अफ्रीका में मोरक्को। तो स्पेन को मोरक्को से अलग करता है। जोड़ता किसको जिब्राल्टर? देखो आप, अटलांटिक ओशियन और भूमध्य सागर, इनको जोड़ता है। देखिए तीन चार क्वेश्चन हो गए बच्चों यहाँ पे, आप समझ रहे हैं। नेक्स्ट, अफ्रीका महाद्वीप लाल सागर तथा स्वेज नहर द्वारा एशिया से पृथक होता है। स्वेज नहर लाल सागर तथा भूमध्य सागर को आपस में जोड़ती है। दो और बड़े प्यारे क्वेश्चन मिले, आप मैप में देखेंगे। आप देखिए ये एशिया, ये अफ्रीका और ये है रेड सी। तो देखिए रेड सी के इधर क्या है एशिया और इधर क्या अफ्रीका। तो लाल सागर अफ्रीका को एशिया से पृथक करता है। अब यहाँ पे बच्चों इजिप्ट है, ये वाला हिस्सा।
ये देखिए स्थल मिला हुआ है। नहर किसे कहते हैं, देखते नहीं खेतों में पानी ले जाते हैं, नहर से ले गए, नदी से नहर काटी, तो ये एक सौ बासठ किलोमीटर, 162 किलोमीटर का ये कट मार दिया। ये कट जो मारा, देश था मिस्र, और यहाँ पर कट मारा वो जगह थी स्वेज, इसलिए उसका नाम हो गया स्वेज नहर। तो देखो स्वेज नहर भी क्या करती है, एशिया को अफ्रीका से पृथक करती है और जोड़ती किसको है, देखो रेड सी को और भूमध्य सागर से जोड़ती है। क्लियर हो गया बच्चों। नेक्स्ट, अफ्रीका महाद्वीप के उत्तर पश्चिम में एकमात्र वलित पर्वत एटलस है तथा दक्षिण भाग में ड्रेगन्सबर्ग पर्वत है। ठीक है, दो पर्वतों का नाम आप अच्छे से जान ले जाएं कि जो ऊपर साइड में, ठीक है, इधर वो क्या होगा हम कह देंगे एटलस पर्वत है, और जो नीचे की ओर है वो कौन सा पर्वत है, ड्रेगन्सबर्ग पर्वत है। नेक्स्ट, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है वो किलिमंजारो है। गुड। नेक्स्ट, क्षेत्रफल के आधार पर अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश अल्जीरिया और दूसरे नंबर पर कांगो और तीसरे पर सूडान है। इस बात को अच्छे से हम पढ़ लेंगे, याद कर लेंगे जो यहाँ पर कहा जा रहा है। नेक्स्ट, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया झील है जो युगांडा, केन्या और तंजानिया में स्थित है, मतलब बॉर्डर पे, इस तरह से कहा जा सकता है कि ये तीन देश हो गए यहाँ पर। टंगानिका झील कांगो में, न्यासा झील मलावी में और नासिर झील मिस्र में स्थित है। तो हम इन झीलों को जान जाएंगे कौन सी झील कहाँ पर है, ये क्वेश्चन अगर बनता है तो। नेक्स्ट, विक्टोरिया झील से होकर भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा या इक्वेटर गुजरती है तथा संसार की सबसे लंबी नदी नील विक्टोरिया झील से ही निकलकर भूमध्य सागर में गिरती है। अगर हम बात करते हैं कि विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है तो कैस्पियन। ऑस्ट्रेलिया की एकमात्र बड़ी झील आयर पड़ा था। इस तरह से अफ्रीका महाद्वीप की जो बड़ी झील है उसका नाम क्या है, विक्टोरिया। तो आ, <clears throat> ये हो गया। और किस जगह पे, जैसे इस तरह से हमने बनाया, ये विषुवत रेखा है, ये कर्क रेखा, ये मकर रेखा, तो यहाँ पे तो विक्टोरिया झील से होकर कौन सी रेखा गुजरती है, इक्वेटर गुजरती है।
नील नदी सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी। और सबसे चौड़ी नदी अमेजन है, हम दक्षिण अमेरिका में पढ़ेंगे। कहाँ गिरती है? भूमध्य सागर में। नेक्स्ट है, अबिसीनिया का पठार इथोपिया में स्थित है। लावा निर्मित पठार है जो कॉफ़ी उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। सीधा क्वेश्चन, अबिसीनिया का पठार किस देश में स्थित है? इथोपिया में स्थित है। अगला है, अदामावा का पठार नाइजीरिया व कैमरून की सीमा पर स्थित है। ये दो पठारों का हम लोगों को आ, नाम मिल गया है जो हम देख रहे हैं इसको, और कहाँ पर है ये? इसकी आ, सीमा पर है। यहीं पे एक बात मुझे याद आ रही है कि इस महाद्वीप के अंतर्गत कुल पचपन देश हैं, जिसमें क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा अल्जीरिया है और सबसे छोटा सेशल्स है, और जनसंख्या की दृष्टि से नाइजीरिया है और सबसे छोटा सेंट हेलेना है। इस बात को लिख लें आप लोग, नोट कर लें, याद रहेगा आप लोग को ये बात। नेक्स्ट है कि मिस्र की राजधानी काहिरा। एक क्वेश्चन बना, इजिप्ट या मिस्र की राजधानी क्या? काहिरा। किस नदी पे स्थित है? नील नदी पे स्थित है। मिस्र को नील नदी का वरदान कहा जाता है। इस नदी पर विश्व प्रसिद्ध आसवान बांध है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, दो तीन क्वेश्चन मिल रहे हैं। मिस्र की राजधानी काहिरा है, मिस्र को नील नदी का वरदान कहा जाता है। नील नदी पर स्थित कौन प्रसिद्ध बांध? आसवान बांध है। यहीं पर एक और क्वेश्चन है कि मिस्र को एशिया और यूरोप महाद्वीप का जंक्शन कहते हैं। आप देखिए किस तरह से जुड़ रहा है, जंक्शन यही होता है ना, मैप में देखिए आप, मिस्र और उस साइड एशिया, स्वेज नहर जो है, तो ये क्वेश्चन बनता है मिस्र और एशिया को यूरोप महाद्वीप का क्या कहते हैं? जंक्शन कहते हैं। ठीक है, और जोड़ता है, नील नदी को वरदान कहते हैं, ये पॉइंट हमने देख लिया इसको। <clears throat> एक नूबियन मरुस्थल भी है बच्चों, नूबियन मरुस्थल, ये भी कहाँ पर है? ये भी मिस्र में है। पीछे हमने पढ़ा था कि मिस्र में जो एक झील है नासिर झील, कहाँ पर है? मिस्र में। नासिर झील जो है कहाँ पर है? मिस्र में। और हम बात करेंगे कि खमसिन नामक धूल भरी हवा कहाँ चलती है? मिस्र में। खमसिन नामक धूल भरी हवा कहाँ चलती है? मिस्र में।
आगे देखते हैं कि जायरे या कांगो नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है, जबकि लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। <clears throat> ये विषुवत रेखा तो ऐसे दो बार, ये मकर रेखा ऐसे दो बार। तो क्लियर हो गया, ये तो हम अफ्रीका के संदर्भ में कह रहे हैं। परंतु अगर रेखाओं को काटने की बात करें तो बच्चा के कर्क रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? भारत की माही नदी। कांगो कांगो नदी अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। तो पहली सबसे बड़ी नदी होगी नील और दूसरी होगी बच्चों कांगो। नेक्स्ट है, ऑरेंज नदी दक्षिण अफ्रीका की सबसे लंबी नदी है। ये दक्षिण अफ्रीका एवं नामीबिया के मध्य प्राकृतिक सीमा का निर्धारण करती है, बाउंड्री बनाती है इन दो देशों के बीच। दोनों अगल बगल के देश हैं, एक है साउथ अफ्रीका और दूसरा नामीबिया, उसके बीच बाउंड्री का काम करती है ऑरेंज रिवर। अगला पॉइंट है कि जाम्बेजी नदी पर स्थित विक्टोरिया जलप्रपात अपनी ऊंचाई के लिए प्रसिद्ध है। इस पर करीबा बांध स्थित है। करीबा बांध किस नदी पर स्थित है? जाम्बेजी नदी पर। और विक्टोरिया वाटरफॉल, विक्टोरिया झील की भी हमने बात कर ली जिससे होकर विषुवत रेखा निकलती है। और विक्टोरिया वाटरफॉल किस नदी पर है? जाम्बेजी नदी पर। सहारा विश्व का सबसे बड़ा डेजर्ट है जो उत्तरी अफ्रीका में स्थित है, जबकि कालाहारी मरुस्थल दक्षिण अफ्रीका में स्थित है, जिसका सर्वाधिक विस्तार बोत्सवाना देश में है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बड़े पॉइंट्स मिल रहे हैं यहाँ पर। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल, भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल थार है। मरुस्थल वाला वीडियो आप देख सकते हैं। और ये <clears throat> उत्तरी अमेरिका में, सॉरी उत्तरी अफ्रीका में, और कालाहारी जो है, जो कालाहारी जो है वो दक्षिण अफ्रीका में नीचे साइड में, और जिसका सर्वाधिक विस्तार तीन चार देशों में विस्तार है, वो जो है वो बोत्सवाना में। नूबियन मरुस्थल नील नदी एवं लाल सागर के मध्य उत्तर पूर्वी सूडान में स्थित है। नूबियन मरुस्थल, नूबियन मरुस्थल जो है ये आ, इसको समझ सकते हैं, ये आप आ, ये बॉर्डर जा दो कंट्रीज़ को कवर करता है, इसलिए इस तरह से है ना। और नेक्स्ट है तंजानिया के जंजीबार और पेम्बा द्वीप में लौंग और इलायची खूब मात्रा में होती है। संसार में लौंग के कुल उत्पादन का 90% भाग इन्हीं द्वीपों में होता है। ये ठीक है, भारत में मसाले केरला में, परंतु लौंग की बात करेंगे तो इन दो द्वीपों को हम याद रखेंगे। अगला पॉइंट है अफ्रीका महाद्वीप की प्रमुख जनजातियां बुशमैन जो कालाहारी में प्रमुखता से पाई जाती, पिग्मी कांगो में पाई जाती, बद्दू सहारा में और मसाई पूर्वी अफ्रीका में। फेमस है ये कॉन्टिनेंट ट्राइब्स के लिए। हम ट्राइब्स की बात करते हैं, एसटी शेड्यूल्ड ट्राइब्स की बात करते हैं, आदिम जंगली, जैसे इंडिया की जब हम बात करते हैं तो टोडा की बात करते हैं, है ना, डफला की बात करते हैं, थारू की बात करते हैं, इसी तरह से ये बात की जा रही है यहाँ पर। नेक्स्ट है दक्षिण सूडान अफ्रीका का नवीनतम राष्ट्र है जो यूएनओ का 193वां सदस्य बना, इसकी राजधानी जुबा है। यूएनओ ने मान्यता दी है, 2011 की बात है, एक नया देश बना है दक्षिण सूडान। और दक्षिण सूडान कहाँ पर है? ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में। जनसंख्या की दृष्टि से अफ्रीका का सबसे बड़ा देश नाइजीरिया और सबसे छोटा देश सेंट हेलेना है। नाइजीरिया विषुवत रेखा के निकट होने के कारण यहाँ की जलवायु गर्म है। यहाँ ग्रीष्म ऋतु में गर्म और धूल भरी हवाएं चलती हैं जिसे हरमट्टन कहते हैं। याद रखेंगे बच्चों, हम यहाँ पे हरमट्टन और ये खमसिन मिस्र में जो है, ये लोकल हवाओं का नाम है। जैसे कि यहाँ पर भारत में जो गर्म हवाएं गर्मियों में चलती जिसे हम लू कहते हैं, यहाँ पे लू कहते हैं, वहीं लू को हरमट्टन कहते हैं और खमसिन कहते हैं नाइजीरिया और मिस्र में। नेक्स्ट है सोना तथा हीरा उत्पादन में दक्षिण अफ्रीका का विश्व में प्रथम स्थान है। जोहांसबर्ग को स्वर्ण नगर कहा जाता है तथा किम्बरले की खान हीरे के लिए विश्व प्रसिद्ध है। याद रखेंगे किम्बरले का पठार ऑस्ट्रेलिया में, किम्बरले की खान दक्षिण अफ्रीका में। माइनिंग का काम बहुत होता है साउथ अफ्रीका में। और समझ रहे हैं आप कि गोल्ड सिटी किसे कहा जाता है? जोहांसबर्ग को। जोहांसबर्ग एक बड़ा नगर है साउथ अफ्रीका का, ये वहाँ का कैपिटल नहीं है। अभी हम देखेंगे तीन कैपिटल हैं जो हम बात करते हैं। इस तरह से दक्षिण अफ्रीका 1893 में गांधी जी यहीं गए थे साउथ अफ्रीका में, और 1915 में भारत वापस आए थे गांधी जी। नटाल जगह है साउथ अफ्रीका में, वहीं जाके प्रैक्टिस शुरू करी थी गांधी जी ने नटाल में। पहला newspaper public opinion South Africa में ही निकला था गांधी जी का। क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं, कांगो में स्थित किलो मोटो सोने के खनन के लिए महत्वपूर्ण क्षेत्र है। कांगो की राजधानी किंशासा है। दक्षिण अफ्रीका में घास के मैदान को वेल्ट कहते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। ग्रासलैंड को क्या कहते हैं? वेल्ट कहते हैं। मिस्र के किसानों को फैलाह की उपमा प्रदान की गई। जैसे ऑस्ट्रेलिया में हमने जेकारू की बात की थी ना, भेड़ पालने वालों को जेकारू कहते हैं। इसी तरह से यहाँ पर जो कृषि कार्य करते हैं, जो किसान होते हैं, उनको क्या कहते हैं? फैल्ला। दक्षिण अफ्रीका के मध्य एक स्वतंत्र देश लेसेथो बसा है, जिसे शांत घाटियों का देश कहा जाता है। इसकी राजधानी मसेरू है। <clears throat> आप देखिए अफ्रीका कॉन्टिनेंट के साउथ में दक्षिण अफ्रीका देश है, और कोई देश इस तरह से हो, देखिए खास क्या है, जैसे कि ये हमारा भारत है पूरा, और इस तरह से हम कहें कि ये एक स्वतंत्र देश है जो चारों तरफ किससे है? भारत की भूमि से है। ऐसे आप देखो ये पूरा अफ्रीका कॉन्टिनेंट, और ये बीचों बीच में क्या है? लेसेथो, इसकी राजधानी मसेरू।
नेक्स्ट है जाम्बिया की राजधानी लुसाका है। यहाँ की प्रमुख नदी जाम्बेजी है और प्रमुख जलप्रपात विक्टोरिया। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पे? जाम्बेजी नदी पर। जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे है। क्रिकेट मैच की जब बात होती जिम्बाब्वे की टीम की तो हरारे स्टेडियम की बात सुनी होगी। वेकी क्षेत्र कोयला भंडार के लिए प्रसिद्ध है। वेकी क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? कोयला भंडार के लिए। जैसे कि हम भारत का धनबाद कोयले के लिए फेमस है, झारखंड वाला एरिया हम बात करते हैं। इसी तरह से जिम्बाब्वे का वेकी। मलावी एक देश है अफ्रीका कॉन्टिनेंट का, इसे अफ्रीका का स्विट्जरलैंड कहते हैं। यहाँ की राजधानी लिलोंगवे है। स्विट्जरलैंड बच्चों अपने आप एक छोटा सा देश है, ये यूरोपियन कंट्री है और पूरी तरह से आल्प्स पर्वत पे बसा है। आप समझ जाइए कि आप गर्मियों में नैनीताल जाते हैं, पहाड़ पे बसी एक, एक छोटा सा सिटी है, शहर है। पहले यूपी का ही पार्ट था भाई, 2000 से पहले उत्तराखंड का हो गया। अब सोचिए कि पूरा का पूरा देश ही ऐसे बसा हो तो कितना खूबसूरत होगा। इसलिए स्विट्जरलैंड से उपमा दी जाती है ऐसे देशों की, पहाड़ की सुंदरता के साथ जो देश होते हैं। अगली बात है तंजानिया की राजधानी डोडोमा है। यहाँ अफ्रीका की सर्वोच्च चोटी किलिमंजारो, किलिमंजारो की हम बात कर चुके हैं, कहाँ पर है? तंजानिया और राजधानी। <clears throat> कीनिया की राजधानी नैरोबी है। यहाँ की प्रमुख नदी का नाम ताना नदी। ताना नदी कहाँ बहती बहती है? कीनिया में। नेक्स्ट, लीबिया की राजधानी त्रिपोली है। यहाँ का अल अजीजिया विश्व का सबसे गर्म स्थान है। अगर हम एशिया का गर्म स्थान कहें तो जेकोबाबाद पाकिस्तान में। और भारत की अगर हम बात करें तो लेह ज़रूर बताना चाहूँगा, वो तो बताता हूँ अभी। लेह एक ऐसी जगह है यहाँ पर वर्षा एकदम नाम मात्र की होती है, सबसे कम वर्षा जो होती है वो लेह में होती है। नेक्स्ट है अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप मेडागास्कर है, जिसकी राजधानी अंतानानारिवो है। आप ये देखिए, जैसे ये भारत है तो अंडमान निकोबार है, लक्षद्वीप है, तो भारत के ये द्वीप हैं। द्वीप मतलब चारों तरफ पानी से घिरा हो, उस लैंड को हम आइलैंड कहते हैं। तो मेडागास्कर एक बड़ा सा द्वीप है, आप मैप में देखेंगे वो दिखाई देगा, ये चारों तरफ इस तरह से घिरा हुआ है और इसकी राजधानी अंतानानारिवो है। नेक्स्ट है अफ्रीका का आइवरी कोस्ट देश विश्व में सर्वाधिक कोको उत्पादन देश है। कोको अफ्रीका की किस कंट्री में सबसे ज़्यादा होता है? आइवरी कोस्ट में। और अगर हम बात करेंगे विश्व में सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है, तो जो हम बात करते हैं ब्राज़ील, ब्राज़ील भी देश है, वहाँ भी बहुत ज़्यादा होता है। ये दोनों कंट्रीज़ की बात करेंगे तो यहाँ विश्व की बात नहीं करेंगे, अफ्रीका का ये है, अफ्रीका में सबसे ज़्यादा होता है, निर्यात होता है क्योंकि ज़्यादा होता है, परंतु ब्राज़ील जो है वो कहवा उत्पादन के लिए सबसे अधिक दक्षिण अमेरिका में। नेक्स्ट है, अफ्रीका महाद्वीप को भविष्य का महाद्वीप कहा जाता है। अफ्रीका हॉर्न में सम्मिलित देश इथोपिया, जिबूती, इरिट्रिया और Somalia. Horn of Africa, horn सींग जैसा, ये देखिए आप मैप में देखेंगे तो ये हिस्सा देखिए जैसे सींग जैसा निकला हुआ है। तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका किसको कहा जाता है? तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका की अगर हम बात करते हैं तो ये चार देशों को है, इथोपिया, जिबूती, इरिट्रिया और सोमालिया। मिस्र को एशिया और यूरोप महाद्वीप का जंक्शन कहा जाता है। नेक्स्ट, दक्षिण अफ्रीका के पूर्वी तट पर स्थित एक नगर का नाम ईस्ट लंदन है। इसकी जलवायु यूरोप की जलवायु के समतुल्य है। जब हम लंदन की बात करें और कहें ईस्ट लंदन, तो उसी लंदन के ईस्ट में बच्चा समझेगा, क्योंकि लंदन यूरोपियन कंट्री है। यूके की बात करते हैं, यूनाइटेड किंगडम, राजधानी लंदन, और सेम वहाँ से जलवायु मिलती जुलती है, इसीलिए यहाँ पर एक नगर है ईस्ट लंदन, कहाँ पर है? दक्षिण अफ्रीका में। अब महत्वपूर्ण पॉइंट्स मैंने बता दिए, कुछ बातें और मैं आपको बता देता हूँ कि अगर हम बात करें हूतू जनजाति, हूतू जनजाति, तो आप टिक लगाएंगे कांगो में, और कांगो में एक क्षेत्र है कटंगा। कटंगा का जो क्षेत्र है वो कोबाल्ट के लिए विश्व प्रसिद्ध है। कटंगा का पठार कहाँ है? कांगो में। इसी तरह से मैंने बात की थी कि दक्षिण अफ्रीका की तीन राजधानियां हैं। एक है प्रशासनिक राजधानी जिसे हम कहते हैं प्रीटोरिया, एक है विधायिका या राजनीतिक राजधानी केप टाउन, और एक है जुडिशरी न्यायिक राजधानी ब्यूम फोर्टीन, फोर्टीन। तो याद रखेंगे अफ्रीका की कितनी, साउथ अफ्रीका जो देश है उसकी तीन राजधानियां हैं।
घास का मैदान साउथ अफ्रीका में वेल्ड की बात कर चुका हूँ, परंतु एक और जनजाति जुलू, और जुलू भाषा भी है, कहाँ बोली जाती है? दक्षिण अफ्रीका में बोली जाती है। प्रमुख पत्तन दक्षिण अफ्रीका का डरबन, गांधी जी के जब पढ़ेंगे तो डरबन का नाम आता है बच्चों। प्रमुख पोर्ट है ये डरबन जो है। ऑरेंज नदी बता चुका हूँ मैं, लेसेथो की मैं बात कर चुका हूँ जो मुझे याद आ रहा है। इसी तरह से हमने जब बात करी थी जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे, अच्छा क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है बच्चों। और एक और क्वेश्चन अच्छा सा बनता है जो कीनिया राजधानी नैरोबी, नदी ताना की बात कर चुका हूँ। एक झील है तुर्काना झील, तुर्काना झील ये कहाँ पर है? कीनिया और इथोपिया की सीमा पर। इस तरह से दो देश होंगे यहाँ पर। इसको अच्छा सा क्वेश्चन बनता है, इसको हम आ, समझ सकते हैं। एक बार आप हॉर्न ऑफ अफ्रीका की राजधानियाँ भी देख लीजिएगा, जैसे सोमालिया की राजधानी मोगादिशु, इथोपिया की राजधानी अदीस अबाबा, इरिट्रिया की राजधानी असमारा और जिबूती की राजधानी जिबूती। यहाँ से भी हम समझ सकते हैं क्वेश्चन को। घाना भी एक देश है जिसकी राजधानी है अक्रा। अक्रा किसकी है? घाना की राजधानी। ये क्वेश्चन आईएएस में आया हुआ था कि गोल्ड कोस्ट, कोस्ट तट होता, गोल्ड कोस्ट के नाम से कौन सी अफ्रीकन कंट्री जानी जाती है? घाना। क्लियर है? तो जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते थे, जो मुझे याद आ रहे हैं, जो मेरी नज़र के सामने से गुजरते रहे, उन सभी की मैंने यहाँ पर बात करी है आप लोगों से। एक चाड झील की बात करेंगे हम। चाड झील, चाड जो देश है वहाँ पर है। नासिर झील मिस्र में है, बात हम लोग कर चुके हैं। चलिए बच्चों, इसके साथ ही अब मैं आप लोगों को बाय बाय बोलता हूँ और आशा करता हूँ आप सभी प्रसन्न रहेंगे, खुश रहेंगे और हर दिन को बहुत खुशी से जिए, क्योंकि जो दिन हमारा है वही दिन हमारा जिसमें हम जी रहे हैं और कल खूबसूरत होगा, इस आशा से जिए। Thank you, नमस्कार।